हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के इम्पोर्टेंट प्रश्न, जैसे कि मॉडल टेस्ट का हमने सीरीज स्टार्ट की है, तो उसी में आज का अगली सीरीज है। आज की पहला प्रश्न है आज का, प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्तियों का संचित प्रतिबिंब होता है। इस कथन में रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है, तो इसमें यहाँ पर प्रतिबिंब आएगा, ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। और जो यह कथन है यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कथन है। ठीक है, ये कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कथन है। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल ने वीरगाथा काल का समय निर्धारित किया है। शुक्ल जी ने वीरगाथा काल का समय क्या बताया है, यह आपको बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं, इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए दस सौ पचास से तेरह सौ पिछहत्तर। दस सौ पचास से तेरह सौ पिछहत्तर का समय इन्होंने वीरगाथा काल का समय माना है। वीरगाथा काल का अर्थ है आदिकाल, क्योंकि इन्होंने आदिकाल को वीरगाथा काल का नाम दिया है और आदिकाल को वीरगाथा काल नाम देने का कारण बारह रचनाएं हैं जिनके आधार पर इन्होंने इसे वीरगाथा काल नाम दिया है, जिसमें चार भाषा, जो आठ देश देसी भाषा के काव्य हैं और चार साहित्यिक रचनाएं हैं जो इनकी बारह रचनाएं हैं उनमें। अगला प्रश्न है, सरहपा किस संप्रदाय के कवि हैं? सरहपा किस संप्रदाय के कवि हैं? राइट आंसर ऑप्शन बी है, सरहपा सिद्ध संप्रदाय के कवि हैं। राहुल सांकृत्यायन जी इन्हें राहुल सांकृत्यायन जी सांकृत्यायन जी इन्हें प्रथम कवि मानते हैं। आदिकाल के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? आदिकाल के संदर्भ में जो कथन असत्य, असत्य का मतलब गलत है, वो बताना है। पहला है आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी का नामकरण है, बिल्कुल सही है। इसमें रासो ग्रंथ की प्रामाणिकता संदिग्ध है, यह भी सही है। आदिकाल का समय संवत 1050 से 1375 है और आदिकाल में धार्मिक साहित्य का अभाव है। तो क्योंकि आपको इसमें बताना है गलत वाला आंसर, ठीक है, तो यह तीनों तो सही हैं। अब गलत कौन सा हुआ, इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी कि इसमें आदिकाल में धार्मिक साहित्य का अभाव है, यह बिल्कुल गलत गलत है इसके लिए ऑप्शन। अगला प्रश्न है, संदेश रासक किस प्रकार की काव्य रचना है? जो संदेश रासक रचना है यह किस प्रकार की काव्य रचना है, यह बताना है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन बी है, विरह संदेश काव्य है, यह विरह प्रधान काव्य है। गोरखनाथ किसके शिष्य थे? अर्थात कि गोरखनाथ के गुरु का नाम बताना है। राइट आंसर है ऑप्शन ए, मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य थे गोरखनाथ। संत काव्य का दार्शनिक आधार क्या है? जो संत काव्य है, संत काव्य परंपरा है, इसका दार्शनिक आधार बताना है कौन सा है।
राइट आंसर ऑप्शन सी है, अद्वैत दर्शन इसका दार्शनिक आधार है। सूफी काव्य में कौन सी विशेषता नहीं है? जो विशेषता नहीं है वह बतानी है। राइट आंसर ऑप्शन डी है, समाज सुधार की अभिव्यक्ति। जो सूफी काव्य है इसमें समाज सुधार की अभिव्यक्ति नहीं है क्योंकि यह मुख्य रूप से क्या है, प्रेमाश्रयी शाखा है। ठीक है, जो सूफी काव्य है इसे प्रेमाश्रयी शाखा के नाम से भी जाना जाता है, प्रेमाश्रयी शाखा भी इसे कहा जाता है। तो प्राचीन अवधि का प्रयोग हुआ है, प्रेम तत्व की प्रधानता है, सहिष्णुता और समन्वयशीलता है। जो नहीं है वह क्या है, समाज सुधार की अभिव्यक्ति। इसमें प्रेम का अधिक वर्णन मिलता है, इसलिए इसे प्रेमाश्रयी काव्यधारा भी कहा गया है। राम को मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में जन जन में प्रतिष्ठित करने का कार्य किसने किया? राइट आंसर ऑप्शन बी है, गोस्वामी तुलसीदास ने किया था। संतो भाई आई ज्ञान की आधी रे शीर्षक पद के रचनाकार कौन हैं? राइट आंसर ऑप्शन ए है, कबीरदास हैं। पद्मावत जायसी के द्वारा जो लिखा गया है में मुख्यतः किस छंद का प्रयोग हुआ है? पद्मावत में मुख्य रूप से प्रयुक्त छंद बताना है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, दोहा चौपाई का प्रयोग हुआ है पद्मावत में। भाषा पर कबीर का जबरदस्त अधिकार था, वे वाणी के डिटेक्टर थे, यह कथन किसका है? कबीर को वाणी का डिटेक्टर किसके द्वारा कहा गया है? राइट आंसर ऑप्शन बी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने वाणी का डिटेक्टर कहा है। वाणी का डिटेक्टर तो अधिकतर सबको पता ही होगा, लेकिन कभी इस प्रकार भी हो सकता है कि आपको केवल इतना दे दिया जाएगा, भाषा पर कबीर का जबरदस्त अधिकार था, यह कथन किसका है? अगर वाणी के डिक्टेटर थे इसे हटा दिया जाए तो आपको यह ध्यान रखना है कि भाषा पर कबीर का जबरदस्त अधिकार था, यह किसने कहा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की भक्ति में किस भावना की प्रधानता है? तुलसीदास की भक्ति में कौन सी भावना प्रधान है? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन डी है, दास्य भाव। मतलब जो उन्होंने भक्ति की है, जो उन्होंने रचनाएं की हैं, वह दास्य भाव उनकी रचनाओं में या उनकी भक्ति में अधिक मिलता है। अर्थात कि वह अपने प्रभु को, अपने राम को प्रभु मानते हैं, अपना स्वामी मानते हैं और स्वयं को उनका दास मानते हैं। निम्नलिखित सूचियों को सुमेलित कीजिए। कवि का नाम है और रचनाकार का नाम है।
केशवदास की रचना इनमें से कौन सी है बतानी है? ऑप्शन टू है इसमें रामचंद्रिका इनकी रचना है। नरपति नहाल की रचना है वीसलदेव रासो। सूरदास की रचना का नाम है साहित्य लहरी और रश्मि रथी है रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना। अगला प्रश्न है, सूरदास द्वारा रचित दृष्टकूट पदों का अर्थ है। जो सूरदास ने दृष्टकूट नाम से पद रचे हैं तो वह क्या है उनका अर्थ? उसे क्या माना जाता है? दृष्टकूट पदों का मतलब क्या है? रासलीला के पद है, भ्रमर गीत के पद है, अर्थ गोपन शैली के पद हैं या इनमें से कोई नहीं? दृष्टकूट पदों का मतलब क्या है यह बताना है। राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो दृष्टकूट पदों का मतलब है अर्थ गोपन शैली के पद। सूरदास के द्वारा जो दृष्टकूट पद लिखे गए हैं उनका मतलब है अर्थ गोपन शैली के पद। भ्रमर गीत में गोपियां किससे तर्क वितर्क करती हैं? भ्रमर गीत में गोपियां किससे तर्क वितर्क करती हैं? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन डी है, उद्धव से करती हैं। जब उद्धव कृष्ण का संदेश देकर गोपियों के पास आते हैं तब वो तर्क वितर्क होता है। निम्नलिखित में कौन रीतिबद्ध कवि नहीं है? जो कवि रीतिबद्ध नहीं है वह बताने हैं। राइट आंसर ऑप्शन ए है बिहारी, यह रीतिबद्ध कवि नहीं है, यह है रीति सिद्ध कवि। इसके अतिरिक्त घनानंद, केशवदास और रसलीन ये रीतिबद्ध कवि हैं। रीतिबद्ध कवि का मतलब जिन्होंने लक्षण ग्रंथों की रचना की है वह रीतिबद्ध कवि कहलाते हैं। तत्सम तद्भव की दृष्टि से कौन सा विषम संयोजन है? मतलब कि एक शब्द तत्सम है और उसके साथ जो दूसरा है उसके बगल में वह उसका तद्भव है। कौन सा विषम है इसमें वह बताना है। विषम का मतलब जो गलत है वह बताना है कौन सा है। आमलक है, आमलक तत्सम है, इसका तद्भव आंवला होता है। कपोत तत्सम और इसका तद्भव कबूतर। भ्रातत तत्सम और इसका तद्भव भतीजा। अक्ष तत्सम और इसका तद्भव अच्छा। ठीक है, तो ये आपको दिए गए हैं, इसमें कौन सा जोड़ा है ऐसा जो कि गलत है वह बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है, अक्ष और अच्छा ये इसके विषम मतलब गलत जोड़े हैं, जबकि आंवले का तत्सम रूप आमलक होता है, कबूतर का तत्सम रूप कपोत होता है और भतीजा का तत्सम रूप भ्रातज होता है। इनमें से रीति सिद्ध कवि कौन है? रीति सिद्ध कवि बताने हैं इनमें। ऑप्शन सी राइट आंसर है, बिहारी हैं रीति सिद्ध कवि। भूषण का अलंकार ग्रंथ कौन सा है? भूषण के अलंकार ग्रंथ का नाम बताना है। शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, सारी ही रचनाएं भूषण की ही हैं। इनमें से अलंकार ग्रंथ बताना है कौन सा है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, शिवराज भूषण जो भूषण की रचना है यह एक अलंकार ग्रंथ है। कौन सी रचना केशव की नहीं है? जो रचना केशवदास की केशवदास की नहीं है वह बतानी है।
इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, प्रेम वाटिका। ये केशवदास की रचना नहीं है, यह रचना है रसखान की। प्रेम वाटिका जो रचना है, यह रसखान की रचना है। विज्ञान गीता, कवि प्रिया, जहांगीर जसचंद्रिका, यह रचनाएँ केशवदास की हैं। आगे के कवि रीझी हैं तो कविताई, न तो राधिका कन्हाई सुमिरन को बहानो है। उपयुक्त पंक्ति पंक्ति या उक्ति किसकी है? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, घनानंद की यह पंक्ति है। इनमें से भारतेंदु द्वारा अनुदित नाटक कौन सा है? मतलब कि वह नाटक बताना है जिसका भारतेंदु जी ने अनुवाद किया है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, ये सभी भारतेंदु जी के अनुदित नाटक हैं। पिए प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियां दुखियां नहीं मानती, पंक्ति किसकी है? प्रिय पिय प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियां दुखियां नहीं मानती, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? राइट आंसर ऑप्शन ए है, भारतेंदु जी की यह पंक्ति है। हिंदी कविता में स्वच्छंदतावाद के प्रथम कवि हैं। हिंदी कविता में स्वच्छंदतावाद के प्रथम कवि, ऑप्शन बी राइट आंसर है, श्रीधर पाठक। हिंदी कविता में स्वच्छंदतावाद के प्रथम कवि श्रीधर पाठक हैं। निम्नलिखित में सही संबंध स्थापन कौन सा है? इनमें से कौन सा है जो कि सही संबंध स्थापन है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। चार आठ बारह। मैथिली शरण गुप्त की रचना है भारत भारती और इनको यह भारत भारती इनका राष्ट्रीय काव्य है। ठीक है, क्योंकि आपने रचनाओं को मिलाना है तो ये कैसे मिलेगा? मैथिली शरण गुप्त के साथ भारत भारती और फिर ये। अगला प्रश्न है, दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात, पंक्ति किसकी है? ऑप्शन बी जयशंकर प्रसाद की यह पंक्ति है। दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात। प्रताप नारायण मिश्र किस पत्रिका के संपादक थे?
राइट आंसर ऑप्शन डी है, ब्राह्मण के संपादक थे और इसका प्रकाशन होता था कानपुर से। मैला आंचल किस प्रकार का उपन्यास है? मैला आंचल किसका उपन्यास है? फणीश्वरनाथ रेणु का उपन्यास है या? तो किस प्रकार का उपन्यास है बताना है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, आंचलिक उपन्यास है मैला आंचल। समांतर कहानी आंदोलन में किस पत्रिका की महत्वपूर्ण भूमिका रही? समांतर कहानी आंदोलन में किस पत्रिका की महत्वपूर्ण भूमिका रही? ऑप्शन बी राइट आंसर है, सारिका पत्रिका की महत्वपूर्ण भूमिका रही समांतर कहानी आंदोलन में। निम्नलिखित में किस आचार्य ने रस को काव्य का मुख्य तत्व माना है? रस को काव्य का प्रमुख तत्व मानने वाले आचार्य कौन हैं? राइट आंसर ऑप्शन ए है, भरत मुनि हैं, जिन्होंने रस को काव्य का मुख्य तत्व माना है। हरिकृष्ण प्रेमी किस युग के नाटककार हैं? हरिकृष्ण प्रेमी किस युग से संबंधित हैं बताना है। Harikrishna Premi. Right answer option B है, प्रसाद युग से संबंधित हैं हरिकृष्ण प्रेमी। आचार्य वामन ने काव्य के कौन से दो प्रमुख प्रयोजन बताए हैं? वामन के द्वारा बताए गए काव्य के दो प्रमुख प्रयोजन का नाम बताना है आपको। ऑप्शन सी राइट आंसर है, कीर्ति और प्रीति। आचार्य वामन ने काव्य के दो प्रमुख प्रयोजन बताए हैं, कीर्ति और प्रीति। निम्नलिखित में कौन वर्णिक छंद है? इनमें से जो छंद वर्णिक है वह कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन डी सवैया। यह एक वर्णिक छंद है, सवैया वर्णिक छंद है। चिरजीवो जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, को घटी ए वृष भानुजा वे हलधर के वीर। में कौन सा अलंकार है? आपको इसमें अलंकार बताना है। चिरजीवो जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, को घटी ए वृषभानुजा वे हलधर के वीर। इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है, इसमें श्लेष अलंकार है। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसमें। रस निष्पत्ति में निम्नलिखित में कौन सा कारक नहीं है? रस निष्पत्ति के प्रमुख कारकों में कौन है जो कि सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन ए राइट आंसर है संभाव। विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव रस निष्पत्ति के मुख्य कारक होते हैं। अभी तो मुकुट बधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अंगार। पद में कौन सा रस है? इसमें आपको रस बताना है कि इसमें कौन सा रस है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन सी है, इसमें जो रस है वह है करुण रस।
और ये जो पंक्तियाँ हैं, ये पंक्तियाँ हैं सुमित्रानंदन पंत जी की, ठीक है। ये पंक्तियाँ किसकी हैं? सुमित्रानंदन पंत की। हो सकता है कभी इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा जाए कि ये पंक्तियाँ किसके द्वारा लिखी गई हैं, तो सुमित्रानंदन पंत की ये पंक्तियाँ हैं। मातृभू सी मातृभू है, अन्य से तुलना नहीं में कौन सा अलंकार है? मातृभू सी मातृभू है, अन्य से तुलना नहीं, इसमें अलंकार कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन डी है, अनन्वयी अलंकार है इसमें, अनन्वयी अलंकार, ऑप्शन डी राइट आंसर है। प्रिय पति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलनिधि डूबी का सहारा कहाँ है, में कौन सा छंद है? इस पंक्ति में छंद कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, इंद्रवज्रा है इसमें। तो इंद्रवज्रा में ग्यारह वर्ण होते हैं और प्रत्येक चरण में दो तगण और एक जगण और दो गुरु वर्ण होते हैं, ठीक है, इंद्रवज्रा में। अगला प्रश्न है, राज्य और राज्य और उसकी राजभाषा का कौन सा विषम संयोजन है? इसमें से गलत संयोजन बनाता बताना है राज्य और उसकी राजभाषा का। तो राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन बी है, कर्नाटक और मलयालम वाला। इनमें से विषम संयोजन कौन सा है? इसमें विषम संयोजन यानी कि गलत संयोजन बताना है, कौन सा है जो गलत है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, अवधी पश्चिमी हिंदी की भाषा नहीं है, मैथिली बिहारी की है, गढ़वाली पहाड़ी है और मारवाड़ी राजस्थानी। अगला प्रश्न है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है जो गलत है वह बताना है, अशुद्ध अशुद्ध वाक्य। इसमें ऑप्शन सी राइट आंसर है, आप ढाई घंटा लेटे हैं। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? जो शब्द तत्सम नहीं है वह बताना है। राइट आंसर ऑप्शन बी है, अंधेरा। यह तत्सम शब्द नहीं है, इसका तत्सम रूप होता है अंधकार, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द तद्भव है? तद्भव शब्द बताना है, इसमें कौन सा है जो तद्भव शब्द है। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, ये सारे ही तद्भव शब्द हैं। कुंभहार, कुंभकार, सॉरी, कुंभ, कुम्हार का तत्सम रूप कुंभकार होता है, आग का अग्नि होता है, काठ का काष्ठ होता है। अगला है कि बोलचाल की भाषा में निम्नलिखित में कौन स्वतः निर्मित शब्द कहलाते हैं? जो बोलचाल की भाषा में स्वतः निर्मित शब्द कहलाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? वे कहलाते हैं देशज शब्द। निम्नलिखित में संकर शब्द कौन सा है? कौन सा शब्द है संकर शब्द?
इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, टिकट घर। संकर शब्द क्या होते हैं? जो दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बनते हैं, जैसे इसमें टिकट और घर दो भाषाओं से मिलकर बना है, वह संकर शब्द कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में फारसी शब्द कौन सा है? इनमें से फारसी शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए राइट आंसर है, अफसोस, यह फारसी शब्द है। पादरी किस भाषा का शब्द है? पादरी किस भाषा का शब्द है? राइट आंसर ऑप्शन बी है, पुर्तगाली भाषा का शब्द है पादरी। ऑप्शन बी राइट आंसर है। विलोम शब्दों की दृष्टि से कौन सा विषम संयोजन है? विलोम शब्दों की दृष्टि से जो विषम अर्थात की गलत है वह बताना है। Option A option A right answer है इसके लिए तीक्ष्ण और तीव्र, क्योंकि विलोम बताने हैं। जैसे प्रेम का विलोम घृणा हो गया, प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होता है, दुर्लभ का विलोम सुलभ। लेकिन तीक्ष्ण और तीव्र दोनों क्या हो गए? समानार्थी हो गए या पर्यायवाची शब्द हो गए, एक दूसरे का एक ही अर्थ मिलता है दोनों का। कौन सा शब्द पत्नी का पर्यायवाची नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द है जो पत्नी का पर्यायवाची नहीं है? दारा, भारिया, वनिता, वाया। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है वनिता। जो वनिता है यह पत्नी का पर्यायवाची नहीं है। इसके अतिरिक्त दारा, भारिया और वाया यह पत्नी के पर्यायवाची हैं। जो ये वनिता होता है यह औरत का पर्यायवाची होता है, ठीक है, औरत यानी कि औरत, नारी, ठीक है, या स्त्री जो है उसका पर्याय होता है वनिता। और पत्नी का पर्याय भारिया, वाया और दारा होता है। उपयुक्त चित्र किस कवित्री का है? ये चित्र है, आपको पहचानना है किस कवित्री का है। तो यह चित्र किस कवित्री का है? प्रसिद्ध कवित्री हैं महादेवी वर्मा, उनका यह चित्र है, प्रसिद्ध कवित्री महादेवी वर्मा का। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित वाक्य, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य कर्म कारक का नहीं है? जो कर्म कारक का नहीं है वह बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, बच्चा प्यासा मर गया, यह कर्म कारक का नहीं है, यह है आपका अपादान कारक का, ठीक है, अपादान कारक का। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा बहुवचन अशुद्ध है? जो बहुवचन है, बहुवचन का रूप दिया है लेकिन गलत है जो वो बताना है।
तो राइट आंसर ऑप्शन बी है, प्रत्येक का हर एक दिया है इसमें। जैसे पाठक है, पाठक का बहुवचन पाठकगण होता है, नारी का बहुवचन नारी वृंद हो गया, आपका हो गया आप लोग। तो प्रत्येक का मतलब होता है एक एक के लिए, प्रत्येक और हर एक, ये क्या हो गए एक दूसरे के पर्यायवाची, समानार्थी, एक जैसा ही दोनों का अर्थ होता है। अगला है षट पद किसका पर्यायवाची है? षट, जो षट है इसका मतलब क्या होता है, इसमें से बताना है षट पद किसका पर्यायवाची है। षट पद किसका पर्यायवाची है? ऑप्शन ए राइट आंसर है इसके लिए भ्रमर का, भंवरे को षटपद बोलते हैं। कौन सा संयोजन उपसर्ग की दृष्टि से विषम संयोजन है? मतलब कि उपसर्ग के, उपसर्ग क्या होता है? जो शब्दों के सामने लगते हैं, पहले लगते हैं और नए शब्द का निर्माण करते हैं, उन्हें उपसर्ग कहा जाता है। तो विषम का मतलब गलत बताना है, जिसमें गलत उपसर्ग लगा है वो बताना है आपको। पहला है संयोग का उपसर्ग सम बताया है, उच्चारण का उपसर्ग उत, विकीर्ण का उपसर्ग व और लाइलाज का उपसर्ग ला। जो गलत है वो बताइए। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है इसके लिए। विकीर्ण का जो उपसर्ग है वो क्या होगा? वी होगा, जबकि इसमें क्या बताया है? वो बताया है। ठीक है, बाकी संयोजन का सम होता, सॉरी संयोग का सम होता है, संयोग है, संयोग का, संयोग का सम, उच्चारण का उत और लाइलाज का ला है। इलाज के आगे ला लगा दिया तो लाइलाज हो गया। और यहाँ पर ये संयोग, सम जैसे हम विच्छेद करते हैं ना, सम धन योग बराबर संयोग, ठीक है, इसी रूप ये क्या है? उपसर्ग है। अगला प्रश्न है किस शब्द में द्विगु समास है? द्विगु समास बताना है किस शब्द में है। ऑप्शन दिए गए हैं आपको, तो राइट आंसर ऑप्शन डी है त्रिफला। त्रिफला में द्विगु समास है। द्विगु समास क्या है? जो कभी पहला पद संख्यावाचक होता है तो वह द्विगु समास के अंतर्गत आता है। अब देखिए इसमें भी संख्यावाचक है, इसमें भी संख्यावाचक है, इसमें भी संख्यावाचक है, लेकिन क्योंकि चतुर्भुज का अर्थ किसी अन्य रूप में मिलता है, दशानन का भी आपको पता होगा अर्थ अन्य रूप में मिलता है, और चतुर्मुख का भी अर्थ क्या है, अन्य रूप में मिलता है। जब ये अपने मूल अर्थ मतलब कि जब जो ये शब्द होते हैं जब किसी अन्य अर्थ को प्रकट करते हैं तब इनमें कौन सा समास होता है? तब इनमें समास होता है बहुव्रीहि समास। ठीक है, तो चतुर्मुख, चतुर्भुज, चतुर्मुख और दशानन ये बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं, इसलिए यहाँ पर द्विगु समास केवल त्रिफला है। ग्रामोत्थान में संधि है, ग्रामोत्थान में कौन सी संधि होगी? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है।
गुण संधि है ग्रामोत्थान में। निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? जो शब्द स्त्रीलिंग है वो बताना है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन सी है, सूचना यह स्त्रीलिंग का उदाहरण है। जब हमें लिंग पहचानने हैं तो हमें कैसे उसका प्रयोग करके उसको पहचानना होता है। जैसे हम बोलते हैं कि उपहार अच्छी लगी, नहीं, उपहार अच्छा लगा, ऐसा बोला जाता है तो पुल्लिंग हो गया। बहुमत देना चाहिए या देनी चाहिए क्या? हमें उसे बहुमत से जिताना चाहिए या हमें उसे बहुमत देना चाहिए, देनी चाहिए नहीं बोला जाता है। सूचना देनी चाहिए, सूचना देना चाहिए नहीं कहते हैं, ठीक है। अध्याय अध्याय खत्म हो गया कहते हैं या अध्याय शुरू कर दिया, अध्याय शुरू कर दी ऐसा नहीं बोला जाता है। तो ये हमें लिंग पहचान का एक तरीका है। अगला है स्त्रीलिंग, सॉरी पुल्लिंग स्त्रीलिंग में कौन विषम संयोजन है? चाचा का चाची होता है, बनिया का बनियाइन है, लंगोट का लंगोटी है, सुनार का सुनारिन है। आपको विषम मतलब कि गलत बताना है। राइट आंसर ऑप्शन बी है, बनिया का बनियाइन नहीं होता है। इसके अतिरिक्त चाचा का चाची, लंगोट का लंगोटी और सुनार का सुनारिन। निम्नलिखित में कौन इंद्र का पर्यायवाची नहीं है? जो इंद्र का पर्यायवाची नहीं है वह बताना है। देवराज है, सुरपति है, देवेश है और मधुआ है। राइट आंसर ऑप्शन डी है, मधुआ। देखिए इसमें क्या है ना, इसमें कि इंद्र का देवराज होता है, देवेश और सुरपति होता है, मधवा, मधु, ये मधवा नहीं मधुआ लिखा है ना, मधुआ। तो इंद्र का पर्यायवाची होता है म धवा। अगर आपका यहाँ पर पूरा ध होता है तो ये ये भी क्या है, मधुआ है। मधवा जो है वह इंद्र का पर्यायवाची होता है, ठीक है। इसलिए इसमें कंफ्यूज मत होना क्योंकि मधवा मधवा पर्यायवाची होता है इंद्र का, लेकिन मधवा नहीं होता। ये मधवा लिखा है, ये है मधवा, ठीक है। देवराज हो गया, देवेश हो गया, सुरपति हो गया और मधवा। निम्नलिखित में आदि का विलोम शब्द है। आदि का विलोम शब्द बताना है कौन सा है। विलोम का मतलब कि विपरीत अर्थ बताना है आपको आदि का। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, अंत। आदि का मतलब होता है प्रारंभ करना और अंत का, इसका विलोम क्या हो गया, अंत। अगला है, चोर की दाढ़ी में तिनका होना मुहावरे का अर्थ है। चोर की दाढ़ी में तिनका होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन बी है, अपराधी का स्वयं संकित होना। अगला क्वेश्चन है, मुंह में राम बगल में छुरी कहावत का अर्थ है। मुंह में राम बगल में छुरी कहावत का अर्थ क्या है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी, कहना कुछ और मानना कुछ और। अगला है वागदान का संधि विच्छेद होगा। जो वागदान शब्द है इसका संधि विच्छेद क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन, अच्छा पहले थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, जो इससे पहले का क्या था, इसके पहले थर्टी, इसका है कपटी स्वभाव का होना। मुँह में राम और बगल में छुरी का मतलब क्या है? कप, कपटी स्वभाव का होना, ठीक है, कपटी स्वभाव होना है। तो सिक्सटी थ्री का आंसर क्वेश्चन क्या था कि मुँह में राम बगल में छुरी कहावत का अर्थ है कपटी स्वभाव का होना। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है। और सिक्सटी फोर में है वागदान का संधि विच्छेद होगा। वागदान का जब संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन डी है वागधन दान बराबर वागदान। ठीक है, ये किस संधि का उदाहरण है? व्यंजन संधि का। यह उदाहरण है व्यंजन संधि का, वागधन दान बराबर वागदान। अगला है दूसरों से आगे बढ़ने की इच्छा वाक्यांश के लिए एक शब्द है। दूसरों से आगे बढ़ने की इच्छा वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए स्पर्धा। दो शब्दों के बीच विभक्ति को हटाकर एक शब्द बनाना ही डैश है। वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। दो शब्दों के बीच विभक्ति को हटाकर जब एक शब्द बनाया जाता है तो वह क्या कहलाता है? राइट आंसर ऑप्शन बी समास कहलाता है। रुपया पैसा में कौन सा समास है? रुपया पैसा में समास कौन सा है? द्वंद्व। जब दोनों पद प्रधान होते हैं तो वह द्वंद्व समास का उदाहरण आता है, जैसे माता पिता, ठीक है, वैसे ही रुपया पैसा, ये क्या है? द्वंद्व समास के उदाहरण हैं। निम्नलिखित में शुद्ध शुद्ध वाक्य कौन सा है? शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा है शुद्ध वाक्य। ऑप्शन डी पुस्तक में क्या लिखा है। निम्नलिखित में कौन शब्द शुद्ध है? शुद्ध रूप बताना है शब्द का कौन सा है। ऑप्शन ए स्वाभाविक, स्वाभाविक, ऑप्शन ए राइट आंसर है। निम्नलिखित में कौन शब्द अशुद्ध है? अशुद्ध का मतलब कि गलत बताना है कौन सा है। मालूम, भाषाएँ, ज्येष्ठ और पूज्य। तो पूज्य नहीं होता है, क्या होता है? पूज्य। पूज्य माता पिता या पूज्य गुरुजन, छोटा ओ की मात्रा लिखी है ना इसमें, इसलिए आपका गलत हो गया, मतलब कि अशुद्ध हो गया। परमेश्वर में कौन सी संधि है? परम धन ईश्वर बराबर परमेश्वर होता है, तो इसमें संधि कौन सी है? गुण संधि। इत्यादि का कौन सा संधि विच्छेद सही है? इत्यादि का जो सही संधि विच्छेद है वह बताना है। ऑप्शन सी इति धन आदि बराबर इत्यादि। निम्नलिखित में किस वाक्य में योजक चिन्ह का सही प्रयोग हुआ है? योजक चिन्ह का किस वाक्य में सही प्रयोग हुआ है?
राइट आंसर ऑप्शन डी है, सभी में योजक चिन्ह का प्रयोग हुआ है सही तरीके से। निम्नलिखित में कौन सा भास का नाटक नहीं है? जो नाटक भास का नहीं है वह बताना है, नहीं वाला बताना है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, उत्तर रामचरितम भास का नाटक नहीं है। स्वप्नवासवदत्तम, अभिषेक और बालचरित्र यह भास के नाटक हैं। गीत गोविंद के रचयिता हैं, गीत गोविंद के रचयिता बताने हैं कौन हैं? राइट आंसर ऑप्शन डी है, जयदेव गीत गोविंद के रचयिता हैं। रचयिता का नाम है और रचना का नाम है, इनको आपको मिलान करना है। तो इसके लिए राइट आंसर देखते हैं। राइट आंसर ऑप्शन बी है इसमें, ऑप्शन बी राइट आंसर है। ए का तीसरा मालविकाग्नि मित्रम कालिदास की रचना है। बी का पहला है रत्नावली नाटिका श्रीहर्ष की है। सी का चौथा है राजशेखर की है काव्य मीमांसा और डी का दूसरा दश रूपक धनंजय की रचना है। काव्यादर्श का मुख्य वर्ण विषय है। काव्यादर्श जो रचना है इसका विषय क्या है, किस विषय पर लिखा गया है? राइट आंसर ऑप्शन ए है, अलंकार है इसका मुख्य विषय। किस रचना में कुटनियों का वर्णन किया गया है? ऑप्शन सी राइट आंसर है, दस कुमार चरितम में मिलता है कुटनियों का वर्णन। दंडी के जीवन चरित्र का उल्लेख उनकी किस रचना में मिलता है? दंडी की कौन सी रचना है जिसमें उनके जीवन चरित्र का वर्णन मिलता है? ऑप्शन बी राइट आंसर है, अवंती सुंदरी है जिसमें दंडी के जीवन चरित्र का वर्णन है। उत्तर रामचरितम का अंगिरस है। उत्तर रामचरितम जो रचना है इसका अंगिरस मतलब कि मुख्य रस कौन सा है? ऑप्शन डी करुण रस है इसमें मुख्य रस। कौन गुण संधि का शब्द नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द है जो कि गुण संधि का नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन बी है पित्राज्ञा। मोडनुस्वारः किस संधि का सूत्र है? मोडस मोडनुस्वारः किस संधि का सूत्र है? राइट आंसर ऑप्शन ए है, अनुस्वार का सूत्र है। समुद्रोर्मी का संधि विच्छेद होगा। समुद्रोर्मी का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन सी समुद्र धन ऊर्मी बराबर समुद्रोर्मी। अगला है, कूपपतितः में किस विभक्ति का तत्सम का तत्पुरुष समास है? कूपपतितः में। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन डी है, सप्तमी।
निम्नलिखित में द्वंद्व समास का कौन सा शब्द नहीं है? जो द्वंद्व समास का शब्द नहीं है वह बताना है। ऑप्शन बी राइट आंसर है हरिहर। द्वंद्व समास का पूछा है तो हरिहर नहीं, इसमें पीताम्बर होगा, जो कि बिल्कुल गलत हो रहा है। इसमें द्वंद्व समास का कौन सा शब्द है है पूछा है। ठीक है, द्वंद्व समास का कौन सा शब्द है पूछा है तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है हरिहर। हरिहर यह द्वंद्व समास का शब्द है। इसके बाद अगला है, जैसे पीताम्बर है बहुव्रीहि समास का हो गया, नरोत्तम है यह कर्मधारय समास का है, सप्तशती है यह है द्विगु समास का। अगला है निम्नलिखित में कौन तत्पुरुष समास का शब्द नहीं है? जो तत्पुरुष समास का शब्द नहीं है, राइट आंसर ऑप्शन ए है गजानन। गजानन का मतलब क्या होता है? यह बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, ठीक है। मुनि शब्द का तृतीया बहुवचन में रूप है। मुनि शब्द का तृतीया बहुवचन में रूप ऑप्शन सी मुनि भी है। माँ भानवः किस विभक्ति का विभक्ति वचन का रूप है? किस विभक्ति वचन का रूप है? ऑप्शन बी प्रथमा बहुवचन का रूप है। करिष्यामः किस लकार का धातु रूप है? करिष्यामः किस लकार का धातु रूप है? ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं है यह, ये सभी इसका ऑप्शन ऑप्शन डी गलत हो गया। ऑप्शन डी है लिट लकार का, लिट लकार का धातु रूप है। अगला है ददामी लट लकार में किस पुरुष वचन का धातु रूप है? ददामी लट लकार में किस पुरुष वचन का धातु रूप है? राइट आंसर ऑप्शन ए है उत्तम पुरुष एक वचन का। इसी के साथ आज की ये क्लास यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।